BiggBoss14 के घर में कल टिकट टू फिनाले टास्क था। ऐसे में पारस छाबड़ा की अगर बात की जाए तो उन्होंने पूरी बाजी ही पलट दी जब उन्होंने राहुल की जगह रुबीना का नाम ले लिया फाइनलिस्ट को लेकर। अब ऐसे में थोड़ी बहुत झड़प हमें देखने को मिली राहुल वैद्य और पारस छाबड़ा में। कहीं ना कहीं घर वालों को भी और कहीं ना कहीं ऑडियंस को भी ये लगता है कि पारस रुबीना के प्रति बायस्ड हो गए हैं और तभी उन्होंने इस तरीके से हरकत की है। वही आरकेबियंस यही मान रहे हैं, लेकिन रूबी हॉलिक्स की अगर बात की जाए तो वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। उनको लगता है कि पारस ने जो भी डिसीजन लिया वो फेयर था। तो इस तरीके से पूरा सिचुएशन है। लेकिन अब लाइव फीड में क्या चल रहा है, जैसे कि वीकेंड का वार है और सारे कंटेस्टेंट तैयार होते नज़र आ रहे हैं, तो पारस छाबड़ा और राहुल वैद्य क्या कर रहे हैं, क्या इन दोनों के बीच दोस्ती हो गई है या फिर दुश्मनी चल ही रही है, क्या है पूरी अपडेट, क्या है पूरा मामला, सारी जानकारी आप सबके सामने लेकर आई हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी नोटिफिकेशन बिग बॉस 14 से जुड़ी आपको Film Window पर मिलती रहे। अब ऐसे में जो लाइव फीड आया है उसमें वॉशरूम एरिया के पास कंटेस्टेंट तैयार हो रहे हैं और वहीं पर पारस और राहुल भी नज़र आ रहे हैं। और ये क्या, पारस यहाँ पर ट्रिम करते नज़र आ रहे हैं राहुल के दाढ़ी को, यानी कि सेट कर रहे हैं और उनकी दाढ़ी बनाते हुए वो नज़र आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच दोस्ती देखने को मिल रही है। कहीं ना कहीं जो कल की जो बात थी वो इन्होंने दिल से निकाल दिया है राहुल वैद्य ने, और कहीं ना कहीं राहुल वैद्य को ये समझ में आ गया है कि अगर मैं डिज़र्विंग हूँ, अगर ऑडियंस मुझे प्यार करती है, पसंद करती है, तो मैं फाइनलिस्ट बन ही जाऊँगा। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ उन्होंने अपने दिमाग में ले ली है और इसको लेकर वो आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे पूरे मामले को लेकर और इनकी दोस्ती से आपको कितनी प्रसन्नता हुई है ये भी बताइए नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में, और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए टेक केयर।